जिस शक्सों तुमसे सच्ची महबबत होगी, वो तुमको फुजूल और नाजाइस कामों से रोकेगा। लोगों से याद ना करने का शिक्वा मत करो, क्योंकि जो इनसान अपने रब को भूल सकता है, वो सब को भूल सकता है। सबर की दो सूर्टे हैं, जो ना पसंद हो उसे बरदाश करना, और जो पसंद हो उसका इंतिजार करना। अगर तुम उस वक्त मुस्कुरा सकते हो, जब तुम पूरी तरह तूट चुके हो, तो यकीन जानो, दुनिया में तुम्हें कभी कोई नहीं तोड सकता। तीन इनसान तीन चीज़ों से महरूम रहेंगे, गुस्से वाला सही फैसले से, जूटा इज़त से, और जल बास कामियाबी से। जिंदगी में खुद को कभी किसी इनसान का अदीमत बनाना, क्योंके इनसान बहुत खुद गर्ज है, जब आपको पसंद करता है, तो आपकी बुराई भूल जाता है। तो आपकी अच्छाई भूल जाता है जो जलुम के जरीए इज़त चाहता है अल्ला उसे इनसाफ के जरीए जलील करता है इनसाफ करो वरना याद रखना हज़त सौलिय अलिए अलिए स्लाम की उपनी के कातिल सिर्फ चार लोग थे मगर गरक पूरी कौम हो गई क्योंके बाकियों का जरुम खामोश रहना था हज़त अली रजियल्ला उन्हों ने इशाद फर्माया जब मेरा जी चाहता है कि मैं अपने रब से बात करूँ तो मैं नमास परता हूँ और जब मेरा जी करता है कि मेरा रब मुझे से बाते करे तो मैं कुरान परता हूँ दुनिया बद्तरीन होती जा रही है बुरे लोगों के ज्यादा होने की वज़े से नहीं बलके अच्छे लोगों की खामोशी की वज़े से रिश्टों को मजबूत रखने के दो रास जब आप गलत हों तो अपनी गल्टी तसलीम करें जब आप सही हों तो स्रिफ खामोशी अख्तियार करें इनसान के आशों उस वक्त मुकदस होते हैं जब वो किसी और के दुख और तकलीफ को महसूस करके निकलें जन्नत के मुनतजिर ना रहो बलके ऐसे बन जाओ के जन्नत तुम्हारी मुनतजिर रहे